Welcome दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आर के पावर न्यूज़ में। आइए दोस्तों, जान लेते हैं rajasthan ka mausam आगामी 48 से 72 घंटों में किस प्रकार रहने वाला है। अभी अभी सबसे बड़ी ताज़ा खबर Mausam vibhag ने दी है और राजस्थान के आगामी 48 से 72 घंटों में किस प्रकार बारिश होने की संभावना जताई गई है। और यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें, जिससे आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और दोस्तों इस चैनल के माध्यम से हम आपको एकदम सटीक और सही जानकारियां ही प्राप्त कराते रहते हैं। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं सबसे पहले उन ज़िलों के बारे में जो अब 4 से 5 दिन के लिए है जो मानसून एकदम से ठप हो गया है। बात करें सबसे पहले पूर्वी राजस्थान, जैसे अलवर, भरतपुर, धौलपुर, दौसा, करौली, सवाई माधोपुर, जयपुर, टोंक, अजमेर। यदि दोस्तों हम इन ज़िलों के बारे में देखें तो इन ज़िलों में है जो अभी अभी Mausam vibhag ने बताया है कि इन ज़िलों में है लगभग 2 से 3 दिनों तक है जो मानसून एकदम से ठप हो जाएंगे और वहाँ वहीं जो है तापमान में एकदम से वृद्धि देखने को मिलेगी। और दोस्तों यदि जानें इन ज़िलों के बारे में, लगभग जो मानसून है फिर से एक्टिवेट होने की जो दिखाई देंगे वे करीब 2 से 3 दिनों बाद दिखाई देंगे। और दोस्तों वहीं बात करें पश्चिमी राजस्थान जैसे जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, पाली, जोधपुर। यदि दोस्तों हम इन ज़िलों के बारे में आपसे बात करें तो इन ज़िलों के बारे में है जो लगभग मानसून फिर से एक्टिवेट होने की संभावना जताई गई है। और इन ज़िलों में है जो 7-8 के समथिंग है जो बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं तेज़ हवाओं के साथ है जो गर्जना के साथ बादल हैं जो आवागमन जारी रहेगी। और दोस्तों अब जान लेते हैं उत्तरी राजस्थान, जैसे श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर, झुंझुनू, सीकर, नागौर, अजमेर। यदि दोस्तों हम इन ज़िलों के बारे में आपसे बात करें तो इन ज़िलों के बारे में यदि हम देखें तो इन ज़िलों में है जो लगातार मानसून के एक्टिवेट होने की संभावना जताई जा रही है। और इन ज़िलों में है जो बादलों के साथ आवागमन जारी रहेगी। वहीं तेज़ हवाओं के साथ है जो भारी भयंकर जो संभावना जताई गई है। वहीं कुछ क्षेत्रों और कुछ गांवों में है जो हल्की से मध्यम बारिश इन ज़िलों में है जो देखने को मिल सकती है। और दोस्तों वहीं बात करें दक्षिण राजस्थान तो जैसे बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, बूंदी, कोटा, बारां। यदि हम इन ज़िलों के बारे में बात करें तो इन ज़िलों में भी है जो मानसून दिखाई देंगे, साथ साथ में तेज़ हवाओं के साथ है जो तापमान में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। हालांकि इन दिन इन दिनों में है जो किन किसी किसी ज़िले में है जो किन किन है जो गांव में है वहाँ मध्यम से हल्की बारिश इन देखने को मिल सकती है। और दोस्तों बता दें इन ज़िलों में है जो बहुत भयंकर बारिश होने की संभावना जताई गई है। और दोस्तों बता दें हम आपको, धन्यवाद।